हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका। तो adani total gas के अंदर जो मैंने कल बताया था, आज लिटरली वही हुआ, एग्जैक्टली वही हुआ। जो मेरे रेगुलर व्यूअर है वो तो उनको पता ही होगा, जिन्हों जो लोग नए हैं उनको मैं बता दूं कि मैंने क्लियरली यहाँ पर बोला था कि एक हज़ार और बीस से लेकर एक हज़ार तीस के आसपास, क्योंकि पाँच परसेंट का जब अपर सर्किट यहाँ पर लगेगा तब इसके अंदर एक मुनाफा वसूली आ सकती है। और साथ ही साथ क्लियरली मैंने बोला था कि नौ सौ पचास सबसे पहला सपोर्ट होगा, वहाँ से अगर इसके अंदर बाउंस बैक आया तो एक अच्छी बात रहेगी, और बिल्कुल वही हुआ। और मुझे एक प्रीवियस मेरे वीडियो के ऊपर जो है काफ़ी अगर देखें तो कमेंट्स आए, कई लोगों ने जो इसका फ़ायदा उठाया और इससे जो है हमें खुशी मिलती है। कई लोगों ने ऊपर बेचा जिनके पास डिलीवरी थी और इंट्राडे के अंदर इस नीचे साढ़े नौ सौ के आसपास वापस से खरीद लिया था। काफ़ी बढ़िया बात है। और अब आगे सोमवार को क्या हो सकता है और पूरे वीक की क्या बात होगी उसके ऊपर हम अगल अलग से वीडियो बनाएंगे। तो जिन्होंने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया यार, सब्सक्राइब जरूर कर ले हमारे चैनल को, और जो नए हैं उन लोगों को, और जो लोग share market के अंदर जुड़े हुए हैं वो उसके साथ शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों के साथ। और आज की अगर बात करें यहाँ पर, तो हुआ क्या है कि एक हज़ार के ऊपर ये बंद हुआ और इसका जो इक्कीस दिनों का मूविंग एवरेज था जो कि थाउजेंड रुपीज़ है, इसी वजह से जो है ये मूविंग एवरेजेस जो है फ्रेंड्स काफ़ी ज़्यादा काम करती है। मैं हमेशा बोलता हूँ आपको कि इसको आप जो है लाइटली नहीं ले सकते। इक्कीस दिनों का मूविंग एवरेज हज़ार रुपये के आसपास है। कल इसका प्राइस जो है नौ सौ बयासी के आसपास जो है इसकी क्लोजिंग हुई थी, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और मैंने इसीलिए जहाँ यहाँ पर बोला था कि यहाँ पर एक अच्छा खासा करेक्शन आ सकता है और यहाँ पर आया भी। ये वॉल्यूम ज़रा देखिए, पिछले चार पाँच दिनों के मुकाबले डबल था वॉल्यूम, डबल से भी ऊपर था। और ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ये जो है ये आ, मैं बॉक्स बनाना हूँ, यहाँ पर जो है जो है डिलीवरेबल क्वांटिटी है पिछले दिनों के मुकाबले। यहाँ पर अगर आप देखें तो चार लाख, आठ लाख और आठ लाख, छः लाख के आसपास की ही जो है वॉल्यूम डिलीवरेबल क्वांटिटी उठ रही थी। आज अगर देखें तो तकरीबन तकरीबन तेरह लाख के आसपास की जो है डिलीवरी उठी है और वॉल्यूम भी अच्छा खासा है पचास लाख के आसपास, मतलब कि पाँच मिलियन के आसपास। और परसेंटेज में अगर देखें तो ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास की जो है क्वान्टिटी उठाई गई है। तो ये काफ़ी बढ़िया बात रही। अब इसके अंदर अगर देखें तो आगे क्या हो सकता है, यहाँ पर अगर आप देखें तो सवेरे सवेरे ये पंद्रह मिनट का चार्ट है, तो आधा घंटा एक घंटे के बाद अंदर भीतर भीतर ही अगर आप देखें तो एक अच्छा खासा कलेक्शन देखने को मिला। लेकिन साथ ही साथ यहाँ पर अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ अगर आप देखें तो तेज़ी भी फिर से देखने को मिली। और वापस से जो है, हालांकि ये प्राइस यहाँ पर आकर नहीं रुका एक हज़ार तीस के ऊपर, अगर वहाँ पर अगर लुक रुकता तो जो है कंफर्मेशन मिल जाता कि आगे आने वाले वीक के अंदर एक तेज़ी जो है ये फर्दर कंटिन्यू रह सकती है। लेकिन फिलहाल अगर अभी अभी अगर देखें तो एक हज़ार के ऊपर ये बंद हुआ है, तो उसका मतलब यही अभी थोड़ा सा कंसर्न बना हुआ है। तेज़ी की उम्मीद ज़्यादा है, करेक्शन की उम्मीद कम है, क्योंकि कहीं ना कहीं इसके अंदर जैसे कि कुछ अभी नेगेटिव न्यूज़ आ नहीं रहे हैं और हिडनबर्ग जो है वो कुछ दूसरी कंपनी के ऊपर जो है अपनी रिपोर्ट लाने वाला है, ऐसा कुछ ट्वीट किया था उसने। तो ये बात जो है अदानी के लिए अच्छी है क्योंकि इसका पीछा जो है उसने छोड़ा है, आप ये मानकर चल सकते हैं। अगर ऐसा ही रहा तो इसके अंदर फर्दर तेज़ी भी बन सकती है आने वाले वीक के अंदर। और यहाँ पर जैसे कि आपने देखा कि अच्छा खासा वॉल्यूम के साथ, क्योंकि यहाँ पर आप ये एक चीज़ को नोट कर सकते हैं कि साढ़े नौ सौ रुपये के आसपास जो है कहीं ना कहीं ये शो करता है कि यहाँ पे डिमांड काफ़ी ज़्यादा है कहीं ना कहीं। तो जिन्होंने नीचे खरीदा था अब वो जो है यहाँ पर प्रॉफिट बुक करने आ गए थे, तो उन्होंने जिनको खरीदना था उनको वो खरीद चुके, जिनको बेचना था वो बेच चुके। आप ये मानकर भी चल सकते हैं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा नीचे था। यहाँ पर अगर देखें तो और उसके बाद अगर देखें तो यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग दो बार आई, यहाँ पर भी आई और यहाँ पर भी आई। और अभी ये जो कैंडल बनी है लास्ट में, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये हैंगिंग मैन जैसी है, लेकिन ये कई लोग जो है बोल रहे हैं कि ये हैंगिंग मैन है, लेकिन ये ऐसा हैंगिंग मैन जो है ये अभी जिस जगह के ऊपर है वहाँ पर ये काम नहीं करता दोस्तों। ये अगर मार्केट नीचे आता है तब यहाँ पर अगर हैंगिंग मैन बनता है तब जो है काम आता है। फिलहाल ये तेज़ी के अंदर है तो इसके ऊपर मतलब कि इसका कुछ असर असर नहीं पड़ता। और ये पूरी तरीके से हैंगिंग मैन है भी नहीं, ये कैंडल को अगर आप देखें तो, क्योंकि ये ऊपर की जो बॉडी है ये इससे भी छोटी होनी चाहिए थी। और इसके ऊपर मैं जो कैंडल स्टिक चार्ट होते हैं, पैटर्न होती है, उसके ऊपर मैं पूरी सीरीज़ लाने वाला हूँ, तो उसके लिए भी आप सब्सक्राइब जरूर कर लें और पूरी प्ले लिस्ट मैं बना दूंगा, तो उसके लिए सब्सक्राइब जरूर कर ले, जब मैं बनाऊंगा आपको अपडेट कर दूंगा। यहाँ पर इसके अगर देखें तो फिलहाल अभी इसका जो फाइव डेज़ और नाइन डेज़ का ई है, अब यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि इसका आज इसने जो बाउंस बैक लिया साढ़े नौ सौ के आसपास, तो ये यहाँ पर इसका फाइव डेज़ का जो है मूविंग एवरेज था जो कि नौ सौ छप्पन रुपये है। बिल्कुल आप देख सकते हैं ये जो ऑरेंज कलर की लाइन है, तो मूविंग एवरेजेस जो होती है काफ़ी ज़्यादा वर्क करती है, काम आती है। और इससे नीचे अगर देखें तो नाइन डेज़ का मूविंग एवरेज भी है नौ सौ चौंतीस रुपये। तो सपोर्ट जो है वो कहीं ना कहीं यहाँ पर यहाँ पर ले रहा है। नीचे पे ये शो हो रहा है कि बाइंग इंटरेस्ट इन्वेस्टर का वापस आ गया है अदानी ग्रुप के अंदर। तो इसके अंदर अगर देखें तो सोमवार को प्राइस अगर देखें तो कहाँ पर जा सकता है, सबसे पहले तो अगर देखें तो ये इस कैंडल को मैं आपको इसके ऊपर आपको नज़र बनाना चाहता हूँ। यहाँ पर जो इसने अच्छा खासे वॉल्यूम के साथ ये जो बड़ी वाली कैंडल है जिसकी अपर बॉडी ज़्यादा है, तो ये इसका जो लेवल है साढ़े ग्यारह सौ रुपये के आसपास यहाँ पर टिक किया हुआ है। ये सोमवार की तो सोमवार को यहाँ तक नहीं जा सकता क्योंकि पाँच परसेंट का अपर सर्किट और लोअर सर्किट इसकी लिमिटेड है ये, लेकिन आने वाले वीक के अंदर ये लेवल को जो है देखना इंपॉर्टेंट है। अगर तेज़ी आती है सबसे पहले यहाँ पर जाने की कोशिश करेगा, उसके बाद फर्दर तेज़ी भी इसके अंदर बारह सौ से साढ़े बारह सौ तक की भी आ सकती है। नीचे में अगर बात करें तो ये साढ़े नौ सौ से सवा नौ सौ अगर देखें, और ये हर दिन चेंज होता रहता है, पाँच दिन का जो मूविंग एवरेज है, तो ये जो है सबसे पहला तो एक अच्छा खासा सपोर्ट है। और इसका फर्दर सपोर्ट अगर देखें तो आठ सौ अस्सी से नौ सौ रुपये तक का बन सकता है। और इसका ये वीकली चार्ट जब हमने लगाया है तो यहाँ पर अगर आप देख सकते हैं कि ये किसने गैप छोड़ा था, ये वीकली चार्ट है, तो ये गैप जो है साढ़े बारह सौ रुपये तक का है। अगर फर्दर तेज़ी आती है पूरे वीक की, इसके ऊपर हम डिटेल वीडियो बनाएंगे, वो देखना भी ना भूलें, सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे चैनल को। और अभी इसके जो फिलहाल हम सोमवार की बात करेंगे, लेकिन अगर मैं शॉर्ट में बताऊँ तो अगर सवा ग्यारह, सबसे पहले तो सवा ग्यारह सौ रुपये तक जा सकता है, अगर उसको पार करेगा तो ये साढ़े बारह सौ तक तो आराम से जा सकता है, क्योंकि एक यहाँ पर इसने गैप छोड़ा था तो उसको जो है गैप वो फिल हो चुका है। अब यहाँ पर ये वाला गैप जो है फिल करना बाकी है, वो गैप तभी फिल होगा जब ये साढ़े बारह सौ के आसपास आएगा, तो वो भी आप जो है बात नोट करके रख सकते हैं। साथ ही साथ इसका जो फाइव वीक का मूविंग एवरेज है वो एक हज़ार पचास रुपये है, तो ये एक छोटा सा रेजिस्टेंट वहाँ पर भी ये फेस कर सकता है। और ये अगर यहाँ तक गया तो इसका पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगा तो ये फाइव वीक का जो मूविंग एवरेज है उसी के आसपास जा सकता है। तो यहाँ पर भी अभी रेजिस्टेंट का सामना इसको करना पड़ सकता है। ये सोमवार की बात है, एक दिन की। यहाँ पर फिर से अगर देखें तो, लेकिन ये रेजिस्टेंट जो है छोटा रहेगा। और यहाँ पर फिर से मैंने डेली चार्ट लगाया है, तो इसके ऊपर आप जो है अब इसका इक्कीस दिनों का जो मूविंग एवरेज इसको पार करके आज अच्छी बात ये हुई कि उसको ऊपर ये इसकी इसने जो है क्लोजिंग दी है काफ़ी लंबे समय के बाद। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं जब इसके अंदर करेक्शन आया, ये जो ऑरेंज कलर की लाइन है इसके नीचे ही बना हुआ था, आज पहली बार इसने ऊपर जो है क्लोजिंग दी है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अब ये सीधे से भाग भागना शुरू होगा। हो सकता है कि इसके अंदर अभी कुछ और इन्वेस्टर मतलब कि ट्रेडर्स हो कि जो इसके अंदर सेलिंग करने आए, तो मतलब कि छोटा सा एक जो है कंसोलिडेशन अभी भी हो सकता है।
और नीचे में मुझे ऐसा लग रहा है कि अब सपोर्ट की बात करें तो ये साढ़े नौ सौ रुपये अगर देखें तो अच्छा खासा सपोर्ट, और ऊपर में देखें तो एक हज़ार पचास जो है इसी के आसपास की, क्योंकि ये एक रेंज रहेगी। हालांकि ये पाँच परसेंट की रेंज है, लेकिन ये जानना भी ज़रूरी है कि आज का जो लो है साढ़े नौ सौ रुपये, ये काफ़ी अगर देखें तो इंपॉर्टेंट है। और अगर इसके छोटी रेंज अगर मैं बताऊँ तो नौ सौ अस्सी रुपये से लेकर ऊपर में एक हज़ार और तीस रुपये जो है ये एक छोटी रेंज रह सकती है। क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखोगे कई लोग बोल रहे हैं कि ये साढ़े नौ सौ रुपये अगर देखें तो पाँच परसेंट का लोअर सर्किट है और एक हज़ार पचास अगर देखें तो अपर सर्किट, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पर एक हज़ार पचास के ऊपर अगर देखें तो फाइव वीक का मूविंग एवरेज है और साढ़े नौ सौ के ऊपर अगर देखें तो फाइव डेज और नाइन डेज का ई एम ए जो है उनकी उन्हीं के आसपास जो है ये एक मूविंग एवरेज यहाँ पर आती है, तो सपोर्ट यहाँ पर अच्छा खासा बन सकता है। और ये जो है दोनों ही दोनों नौ सौ अस्सी से एक हज़ार तीस ये एक छोटा एक रेंज रह सकता है, तो इसके ऊपर आप अपनी नज़र बना के रखें। और इसके अंदर आने वाले पूरे वीक के अंदर मुझे ऐसा लग रहा है कि तेज़ी की उम्मीद ज़्यादा लग रही है। हो सकता है कि पहले थोड़ा सा कंसोलिडेशन एक दो दिन और हो नौ सौ अस्सी या साढ़े नौ सौ के आसपास। बाकी ऊपर की तरफ अगर देखें तो जो है रास्ते खुले हैं ऐसा मुझे लग रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं इसके अंदर जो है नीचे से बाइंग आ रही है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक ज़रूर करें, शेयर करें, और जो भी लोग share market के अंदर जुड़े हुए हैं साथ ही साथ सब्सक्राइब जरूर कर लें। आज एक लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट आइडियाज़ भी हम शेयर करेंगे तो वो भी आप ज़रूर देखें। और एक स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर जो कि मैं हमेशा देता हूँ, कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपनी रिसर्च करें, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर की सलाह ले, उसके बाद ही कोई डिसीजन ले, और डिसीजन ले तो उसकी जिम्मेदारी मेचोरिटी के साथ खुद ही ले। ये वीडियो मैंने एजुकेशन पर्पस के लिए बनाया है, मेरी तरफ से कोई भी बाई या सेल की रिकमेंडेशन नहीं है। Thank you.